जगदल पुर्जीले के स्वेम सहता समूह वह आंगन बाड़ी कार्ज करताओं ने बस्तर अधिकार मुक्ती मूर्चा से किया सिकायत महिला बाल बिकास सरकारी अधिकारियों और क्रमचारियों द्वारा एक ही जगद से रेडी टू इट का सभी सामान खरिदने पर किया जा रहा है मजबूर जी हाँ जगदल पूर जिले के स्वेम सहता समूह वह आंगन बाड़ी कार्ज करताओं ने जमकर किया बावाल वह वह विरोत परदर्शन साथी बस्तर अधिकार मुक्ती मूर्चा से नयाय की लड़ाई में सार्थी बनने का किया अपिल जानकारी के मुताबिक यह मामला कमि जिद्धे जटाई जा रही है जो है बस्तर जीले के सातों ब्लाक के महिलावाल विकास की महतोकांसी योधना रेडी टू इट को निर्मार करने वाली हमारी मात्र शक्ति स्वेसाता समूह के सभी बहने जो है आज यहां उपस्तित हैं और आज बस्तर अधिकार मुक्ती मूर ठक यहां पर हुई जिसमें जो सबसे बड़ा बात निकल कर आया है कि एक तरफ राज्जी की सरकार स्वेसाता समूह बना कर उन्हें ससक्त करने की बात कह रही है दूसरी तरफ महिलावाल विकास के विभाग के अधिकारियों के द्वारा जो कुपोशन को दूर करने के लिए गर्वती बहनों वा किसोरी बालिकाओं को ready to eat का समागरी दिया जाता है उसमें जो समागरी कर करने की बात आती है उसे विभाग के अधिकारी कुछ दलालों को निर्धारित करकर उनसे ही समागरी करकरने का दबाओ जो है वो हमारी समसाता समू की बहनों पर बनाया जा रहा है जो पूरी तरह से अवयधानिक है जबकि इस योजना के अंतरगत सभी सम्यसाता समू का चैन किया गया है उनका अनुबंद किया गया है और अनुबंद की सर्तों में साथ तौर पर ये लिखा है कि स्वासाता समू स्वतंत्र है समागरी क्रे करने के लिए साथ समू से तो सर हम लोग जैसे जहां हमको सामान मिलता था जैसे हम सामान लेते थे पहले तो हम वैसे ही सामान लेना चाहते हैं क्योंकि हम गुर्वत्ता देखते हैं सामान की पालिटी देखते हैं उस तरह से सामान लेते हैं और अपना जो रेडी टूइट का बनाते हैं तो एक ही दुकान से लेने के लिए अगर दबाव आता है हमारे उपर तो यह हमारे लिए मुम्किन नहीं होगा क्योंकि जिस दुकान से हम पहले से सामान ले रहे हैं उन दुकानों में हमारा उधारी भी अभी बहुत सा रबाकी है और वहां से ही लेने के लिए हम अभी बाध्य तो नहीं है, अगर वहां से अच्छा सामान नहीं मिलते हैं, तो हम एक ही दुकान से सामान क्यों लें?